नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल में। साथियों, आज एक बहुत ही महत्वपूर्ण खबर आई है और यह हमारे लिए खुशखबरी भी है कि हम अब टीसी को रिवर्ट भी अपने shala darpan पोर्टल पर कर सकते हैं। पहले क्या होता था, जब भूलवश हमसे कोई टीसी में गलती हो जाती थी तो उस गलती को सुधारने के लिए हमें लेटर पैड पर सारी सूचनाएँ लिख के और shala darpan के जो ईमेल है उस पर भेजना होता था और उसका शंका समाधान में काफ़ी समय लगता था। इसके अलावा हम हेल्पलाइन नंबर पर भी कॉल करके टीसी को रिवर्ट करवाते थे, लेकिन अब एक नया ऑप्शन आ, आ चुका है जिसमें हम टीसी को खुद ही अपने स्कूल की आईडी से लॉगिन करके हम उसको रिवर्ट कर सकते हैं। आइए कैंसिल टीसी करने के लिए क्या प्रोसेस होगी, किस प्रकार हम टीसी को कैंसिल करके उसमें सुधार करके दोबारा हम टीसी काट सकते हैं, इस वीडियो में हम चर्चा करते हैं। इसके लिए सबसे पहले हमें स्कूल की आईडी में लॉगिन हो जाना है। लॉगिन की वही प्रोसेस रहेगी। हमें स्कूल के कोड और पासवर्ड और कैप्चा डाल के हमें लॉगिन कर देना है। लॉगिन होने के बाद में हम स्कूल की वेबसाइट के अंदर आ जाते हैं। स्कूल लॉगिन होने के बाद में साथियों हम देख सकते हैं कि ऊपर हमारे सामने कई ऑप्शन आते हैं। इसमें से हम स्टूडेंट पर क्लिक करते हैं। स्टूडेंट पर क्लिक करने के बाद में हम जैसे ही नीचे आएंगे आप देख सकते हैं लिखा हुआ है टीसी इश्यू, हमें यहाँ पर क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद में साथियों हम देख सकते हैं टीसी जारी करने के लिए विद्यालयों के लिए निर्देश, ये निर्देश हैं, एक बार हमें पढ़ लेने चाहिए इनको। फिर इसके बाद में हम जैसे ही नीचे जाते हैं, नीचे लिखा हुआ है नेक्स्ट टू जनरेट टीसी, हमें इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में हमारे सामने एक नया पेज ओपन होगा और आप देख सकते हैं फिर से एक मैसेज आया है, कृपया ध्यान दें, आपको ये पढ़ लेना है। और नीचे है विद्यार्थी जिसकी टीसी जारी करनी है एसआर क्रमांक दर्ज कर बटन पर क्लिक करें। तो हमें एंटर एसआर नंबर पर क्लिक करना है और इसमें बच्चे के हमें एसआर डाल देने हैं। साथियों आप देख सकते हो संबंधित बच्चे के हमने जो एसआर डाले हैं यहाँ पर लिखा आ रहा है अध्ययनरत, इसका मतलब अभी तक इस बच्चे की टीसी नहीं कटी। आइए हम किसी टीसी कटे हुए बच्चे के डिटेल्स देखते हैं। यहाँ पर हम साथियों देख सकते हैं कि इस बच्चे की टीसी जारी हो चुकी है। यहाँ पर आप देख सकते हैं टीसी स्टेटस में अगर दिनांक आती है तो इसका मतलब ये होता है कि इस बच्चे की टीसी जारी हो चुकी है। अब हमें कैंसिल टीसी करने के लिए यहाँ पर आप देख सकते हैं एक्शन दे रखा है, इसके नीचे ही आप देख सकते हैं केन्सिल टीसी का ऑप्शन आ रहा है। हम यहाँ पर केन्सिल टीसी पर क्लिक करेंगे। tc cancle करने से पहले यह सुनिश्चित कर लें कि टीसी गलत है। एक बार कैंसिल करने के बाद टीसी को पुनः देखा जाना संभव नहीं है और हमें इस पर क्लिक कर देना है, अन्यथा हमें नो पर क्लिक कर देना है। साथियों, अभी इसी वीडियो में मैं आपको एक लाइव टीसी काट कर दिखाता हूँ और साथ ही हम उसको लास्ट में कैंसिल करके भी देखेंगे। तो सबसे पहले हम टीसी काटने के लिए विद्यार्थी के स्टूडेंट एसआर में एसआर नंबर भरते हैं, जिस भी बच्चे की हमें टीसी काटनी होती है। उसके बाद नीचे खोजे दे रखा है, हमें सर्च कर लेना है। सर्च करने के बाद में हम देखते हैं कि यहाँ पर बच्चे से संबंधित सारी डिटेल्स आ जाती हैं। इन्हें एक बार चेक कर लेना है, कोई त्रुटि पाई जाती है तो प्रपत्र पाँच और प्रपत्र नौ में हमें सही कर देना है। वहाँ पर सही करने के बाद में आप देख सकते हैं टी टी सी स्टेटस इसमें लिखा आ रहा है अध्ययनरत, यानी कि यह बच्चा हमारे विद्यालय में अभी भी अध्ययनरत है, यानी कि अध्ययन कर रहा है। हमें इसके ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में एक विंडो ओपन होती है जिसमें लिखा हुआ है टीसी जारी करने से पूर्व निम्न को जांच ले, क्या विद्यार्थी विवरण प्रपत्र भरा जा चुका है? यदि नहीं भरा जा चुका तो आप प्रपत्र नौ को भर देंगे। क्या विद्यार्थी की प्रथम प्रवेश कक्षा के प्रविष्टि भरी जा चुकी है? यहाँ पर आप देख सकते हैं हरा निशान आ रहा है, इसका मतलब भरी जा चुकी है। अगर नहीं भरी जा चुकी है तो आप प्रपत्र नौ में जाकर उसकी एंट्री कर देंगे। एक ऑप्शन आता है क्या विद्यार्थी ने अदेय प्रमाण पत्र प्राप्त कर लिया है, इसमें भी आपको यस कर देना है। ये चीज़ें करने के बाद में हमें सबमिट के ऊपर क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करेंगे स्टूडेंट रिलेटेड इन्फॉर्मेशन हमारे सामने प्रदर्शित हो जाएगी। हम देख सकते हैं कि बच्चे की जो भी इन्फॉर्मेशन थी वो हमारे सामने आ चुकी है। इनको चेक करने के बाद में आप नीचे देखेंगे विद्यार्थी की टीसी जारी करने संबंधित चाहिए गई प्रविष्टि प्रविष्ट करें। डीओबी है, ये एडिटेबल है, इसको हम चेंज कर सकते हैं। स्टूडेंट फर्स्ट क्लास एंट्री को भी चेंज कर सकते हैं। पूर्व विद्यालय के अंतिम कक्षा का परिणाम, पिछली कक्षा में उसका क्या परिणाम रहा था, अध्ययनरत है तो अध्ययनरत, उत्तीर्ण अनुत्तीर्ण जो भी था वो हम इसमें भर देंगे। इसके बाद में नंबर ऑफ स्कूल मीटिंग्स, तो यहाँ पर हम मान लेते हैं बीस है। इसके बाद में number of meeting at which present, यानी कि बच्चा इन दिनों में से कितने दिन प्रेजेंट रहा उसकी संख्या हमें यहाँ पर दर्ज कर देनी है। तो हम इसमें अट्ठारह मान लेते हैं। साथ ही में इसमें दिनों की संख्या भरनी है, ना कि मीटिंग्स। इसके बाद में हम नीचे आते हैं, एग्ज़ाम रिजल्ट में अध्ययनरत प्रदर्शित हो चुका है। अगर फेल हुआ है तो उसकी एंट्री हम यहाँ पर कर देंगे और कितनी बार हुआ है ये भी कर देंगे। डेट ऑफ एग्ज़ाम रिजल्ट, इसके बाद आता है टीसी रीजन कि हमें किस रीजन से टीसी काटनी है, तो इसमें हम जो भी उचित होगा उसका हम चयन कर लेंगे। अभी के लिए हम अन्यत्र अध्ययनरत के कारण चयन कर लेते हैं। इसमें और भी ऑप्शन हैं, जैसे उच्च अध्ययन के कारण, विद्यालय में संकाय नहीं होने से, विद्यालय की निवास से दूरी, लगातार अनुपस्थित रहने के कारण, माता पिता के, ये सारे ऑप्शन दे रखे हैं। इसमें से जो भी उचित ऑप्शन होगा उसका हम चयन कर लेंगे। नीचे आता है कैरेक्टर, बच्चे का कैरेक्टर इस दौरान कैसा रहा इस विद्यालय में, तो हम उसका चयन कर लेंगे। इसमें हमें अच्छा ही देना होता है सब में। इसके बाद में अगला ऑप्शन आता है स्कूल लीविंग डेट। अब आप साथियों इसमें देख सकते हैं कि स्टार का निशान है, इसका मतलब ये होता है कि ये एंट्री हमें करनी है, इसको हम खाली नहीं छोड़ सकते हैं। तो इसमें हम एंट्री कर देते हैं। मान लीजिए बच्चा आज की दिनांक में ही विद्यालय को छोड़ रहा है, तो हम कैलेंडर के माध्यम से उस दिनांक को सेलेक्ट कर लेंगे। अगर और कोई दिनांक है तो आप कैलेंडर में उसको चेंज कर सकते हैं। अब नीचे देख सकते हैं हमारे सामने तीन ऑप्शन है। पहला ऑप्शन है टीसी जारी करें। अगर टीसी में कोई त्रुटि नहीं है, सभी जो ऑप्शन है हमने सही भर दिए हैं, तो हमें टीसी जारी कर देनी है। बदलाव के लिए ड्राफ्ट टीसी रद्द करें। ये जो ड्राफ्ट टीसी है, अगर हम इसमें कुछ चेंजेस करना चाहते हैं, हमसे कोई गलती हो गई है, तो हमें इस ऑप्शन को सेलेक्ट करना है, इस पर क्लिक करना है। और तीसरा ऑप्शन आता है वापस जाएं। अगर आप यहाँ से टीसी नहीं काटना चाहते हो और वापस जाना चाहते हो तो यहाँ से वापस जाएं ऑप्शन पर हम क्लिक कर देंगे। साथियों अभी हम टीसी जारी कर रहे हैं, इसलिए टीसी जारी पर हम क्लिक करेंगे। अब एक मैसेज आता है स्क्रीन पर, कृपया टीसी जारी करने से पहले सभी जानकारियाँ जांच लें, बाद में कोई बदलाव संभव नहीं है। साथियों आप तो जानते ही हो टीसी महत्वपूर्ण दस्तावेज होता है, ये ध्यानपूर्वक ही हमें बच्चे की टीसी काटनी होती है, इसलिए जो भी जानकारी है वो हमें ध्यानपूर्वक चेक कर लेनी है, उसके बाद ही टीसी काटनी है और हम ओके पर क्लिक कर देते हैं। अब आप देख सकते हो बच्चे की जो टीसी है वो आ, आ चुकी है। ये ड्राफ्ट टीसी होगी, इसमें सारी डिटेल्स होंगी। एक बार हमें ऐसा रजिस्टर में से इनको भी मिला मिलान कर लेना है। फिर इसके बाद में अगर आप इस ड्राफ्ट टीसी को प्रिंट करना चाहो तो यहाँ पर प्रिंट का ऑप्शन भी दे रखा है, प्रिंट ड्राफ्ट टीसी, अन्यथा इसकी कोई आवश्यकता नहीं है, आप यहाँ से क्लोज कर सकते हो। इसके बाद में जब हम नीचे देखते हैं तो आप देख सकते हैं दो ऑप्शन है, एडिट ड्राफ्टेड टीसी, यानी कि हमने जो अभी टीसी बनाई है उसमें कुछ एडिट करना चाहते हैं, बदलाव करना चाहते हैं, तो इस पर क्लिक करेंगे और उसमें यथासंभव जो भी बदलाव होगा हम कर देंगे। इसके बाद दूसरा ऑप्शन आता है व्यू एंड कंफर्म टीसी। अगर हमें टीसी को देखना है और कंफर्म उसकी टीसी काटनी ही है तो हम इस ऑप्शन को सेलेक्ट करते हैं और हमें व्यू एंड कंफर्म टीसी पर क्लिक कर देना है।
अब आप देख सकते हैं साथियों, बच्चे की जो टीसी है वो कट चुकी है। इसमें एक ध्यान देने वाली बात है, यहाँ पर बुक नंबर जो टीसी के नंबर होते हैं वो अभी जनरेट नहीं हुई हैं। जब हम बच्चे की टीसी काट देंगे उसके बाद में वो जनरेट होंगे और ये नंबर टीसी पर होना अति आवश्यक है, इसलिए इस बात का विशेष ध्यान रख लें। सारी डिटेल्स आ जाती हैं बच्चे की। इसके बाद में नीचे एक चेतावनी आती है, इस चेतावनी को हमें टिक करना होता है। चेतावनी है कि एक बार टीसी बनने के बाद भविष्य में टीसी में किसी प्रकार का बदलाव संभव नहीं होगा और ना ही विद्यार्थी की किसी भी सूचना में अद्यतन किया जाना संभव होगा। वापस जाने के लिए कैंसिल बटन पर क्लिक करें, टीसी जारी करने के लिए ओके पर क्लिक करें। तो हमें इसको क्लिक करके टिक कर देना है। अब आप देख सकते हो सही का निशान चेतावनी में आ चुका है और अब हमें करना है अब print and confirm draft TC. तो साथियों, बच्चे की जो टीसी थी वो हमारे सामने बनकर तैयार हो चुकी है। अब आप इसमें देख सकते हैं कि इसमें टीसी इशू डेट भी आ चुकी है और साथ ही साथ यहाँ पर आप देख सकते हैं टीसी के नंबर भी आ चुके हैं। ये नंबर टीसी काटने से पूर्व नहीं आएंगे, जब हम बच्चे की टीसी जनरेट करेंगे तभी आएंगे। और ये टीसी जब हम प्रिंट करेंगे तो प्रिंट में ये नंबर आना अति आवश्यक है। अगर नहीं आता तो उसका भी एक तरीका मैं आपको इसी वीडियो में बताता हूँ कि आप किस प्रकार ये नंबर ला सकते हो। इसके बाद में सारी चीज़ें हो जाती हैं तो आप यहाँ पर प्रिंट टीसी पर क्लिक करके बच्चे की टीसी को प्रिंट कर सकते हो। चूँकि अभी ये कार्य मैं मोबाइल में कर रहा हूँ तो अभी इसको सेव करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, अन्यथा हमें लैपटॉप के द्वारा पीडीएफ फाइल में सेव कर लेनी है या प्रिंट कर लेनी है। साथियों, कई बार ये होता है जब हम प्रिंट का ऑप्शन दबाते हैं तो टीसी में टीसी के क्रमांक नहीं आते हैं, तो हमें क्या करना है, वहाँ से उसको क्लोज़ कर देना है और बैक आना है और हमें उसी स्थान पर आना है जहाँ पर हम बच्चे के एसआर डालते हैं। तो यहाँ पर दोबारा से बच्चे के एसआर डाल देंगे। एसआर डालने के बाद में हमें खोजे पर क्लिक करना है तो बच्चे का नाम आ जाएगा। साथियों, ये वही बच्चा है, आप देख सकते हैं, और यहाँ पर लिखा है टीसी स्टेटस। अगर इस बच्चे की टीसी हमें प्रिंट करनी है तो हमें इसकी जो दिनांक दे रखी है टीसी की, उस पर क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद में साथियों आप देख सकते हो बच्चे की टीसी आ जाएगी और प्रिंट का ऑप्शन दे रखा है, हम यहाँ से प्रिंट भी कर लेंगे। और यहाँ पर टीसी के नंबर भी आप देख सकते हैं साथियों आ चुके हैं। अगर नहीं आए तो ये प्रोसेस करिए साथियों और प्रिंट करते ही आपके टीसी नंबर आ जाएंगे। अब हम देख लेते हैं कि किस प्रकार से हमें टीसी को कैंसिल करनी है।
लास्ट में आपको एक ऑप्शन दिख रहा होगा एक्शन के नीचे कैंसिल टीसी। हमें बच्चे की tc cancle करनी है, इसलिए हमें कैंसिल टीसी पर क्लिक करना होगा। यह कार्य साथियों हमें तब ही करना है जब हमें गलती से किसी बच्चे की टीसी गलत कट जाती है, उसमें कुछ त्रुटि रह जाती है। पहले ये ऑप्शन नहीं था, ये ऑप्शन अभी आया है। अब इसमें एक मैसेज आया है वहीं की tc cancle करने से पहले सुनिश्चित कर लें टीसी गलत है। एक बार कैंसिल करने के बाद टीसी को पुनः देखा जाना संभव नहीं है, तो हमें यहाँ पर कैंसिल करनी है तो यस पर क्लिक कर देंगे। अब दोबारा मैसेज आया है, क्या आप इस टीसी को पूर्ण रूप से कैंसिल करना चाहते हैं, तो आपको यस पर क्लिक कर देना है। अब साथ ही आप देख सकते हैं कि हमारे सामने मैसेज आ चुका है tc cancle सक्सेसफुली, और हमें ओके कर देना है। हमारी जो टीसी थी गलत कट गई थी वो अब दोबारा रिवर्ट हो चुकी है और बच्चा हमारे विद्यालय में जुड़ चुका है। पहले साथियों ये काम हमें ईमेल के द्वारा या फ़ोन के द्वारा करवाना होता था और उसमें काफ़ी समय लगता था। अब आप देख सकते हैं साथियों, यहाँ पर जो एक्शन के नीचे जो टीसी थी वो कैंसिल का ऑप्शन अब नहीं आ रहा है। इसका मतलब ये बच्चा पुनः हमारे विद्यालय में जुड़ चुका है। साथ ही साथ यहाँ पर टीसी स्टेटस में आप देख सकते हैं कि बच्चा अध्ययनरत शो हो रहा है। अभी हमने इस बच्चे की टीसी काटी थी और उसके बाद में हमने दोबारा से उसको कैंसिल किया था। अब यह बच्चा पुनः हमारे विद्यालय में पढ़ रहा है, इसलिए टीसी स्टेटस में अध्ययनरत लिखा आ रहा है। आइए साथियों, इस बच्चे को एक बार चेक कर लेते हैं, क्या ये टीसी कटने के बाद में, कैंसिल करने के बाद में पुनः हमारे विद्यालय में जुड़ा है या नहीं जुड़ा है। तो इसको चेक करने के लिए हमारे पास में बहुत सारे ऑप्शन होते हैं। सबसे पहले हमें स्टूडेंट टैब पर क्लिक करना होगा। आप चाहें तो आप स्टूडेंट कैरेक्टर सर्टिफिकेट से भी इसको देख सकते हैं, स्टूडेंट shala darpan आईडी, और भी बहुत सारे ऑप्शन होते हैं, जैसे प्रपत्र पाँच होता है, यहाँ पर आप देख सकते हैं प्रपत्र पाँच, और प्रपत्र एक नौ होता है जिसमें स्टूडेंट की डिटेल एंट्री होती है। तो आप किसी भी माध्यम से चेक कर सकते हैं, इसमें कोई बुराई नहीं है। अब हम चलो फॉर्मेट पाँच के माध्यम से चेक करते हैं क्या वो बच्चा हमारे विद्यालय में है या नहीं है। तो हमने फॉर्मेट पाँच के ऊपर क्लिक किया, सेशन को हम सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद में हमें क्लास को सेलेक्ट करना है। क्लास को सेलेक्ट करने के बाद में हमें सेक्शन को सेलेक्ट करना है और इसके बाद में शो पर हमें क्लिक कर देना है। शो पर क्लिक करने के बाद में साथियों, जो बच्चे की उस कक्षा से संबंधित जितने भी बच्चे हैं सभी की लिस्ट प्रदर्शित हो जाएगी। आप देख सकते हैं नीचे बच्चों की लिस्ट प्रदर्शित हो चुकी है।
अब इसमें हमने जिस बच्चे की tc काटी थी, आप शायद देख पा रहे होंगे, ये बच्चा था वो, इसकी tc काटी थी, अब ये पुनः हमारे विद्यालय में जुड़ चुका है। तो इस प्रकार हम चेक कर सकते हैं कि बच्चे की जो tc cancel की थी वो कैंसिल हुई है या नहीं हुई है। तो साथियों, इस वीडियो में इतना ही। आशा करता हूँ वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। इसी प्रकार की और जानकारी वर्धक वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल के साथ जुड़े रहिए और बेल आइकन को दबा दें ताकि जो भी लेटेस्ट न्यूज़ आए आपके पास में सबसे पहले आए। और साथियों, आपसे एक रिक्वेस्ट थी, अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर दें और इसी प्रकार सपोर्ट बनाए रखें। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।